हेलो स्टूडेंट, आज हम कक्षा आठवीं का एक नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, चैप्टर नंबर सत्रह, संख्याओं का खेल। मैं हूं परमानंद पटेल, स्वागत है आपका आपके अपने channel PN PATEL CLASSES पर। तो आइए देखते हैं संख्याओं का खेल में पूर्ण संख्या, पूर्ण संख्या क्या होता है, पूर्ण संख्या जो है किन किन गुणों का पालन करता है, इसके बारे में जो है चर्चा करेंगे। जैसे कि पहले भी हम संख्या के बारे में जो है अध्ययन कर चुके हैं, उसका वीडियो जो है आपको Basic Maths के अंतर्गत जो है मिल जाएगा कि संख्या कौन-कौन से होते हैं, कौन से नियम का पालन करते हैं। यदि आप उसके बारे में जानना चाहते हैं तो Basic Maths में जा करके देख सकते हैं। फिलहाल इस चैप्टर में पूर्ण संख्या के बारे में फिर से दिया गया है, तो एक बार हम रिवाइज कर लेते हैं। पूर्ण संख्या होता क्या है? पूर्ण संख्या यानी कि होल नंबर, ये जो है शून्य से शुरू होता है और धनात्मक तरफ जो है अनंत रूप से आगे बढ़ता है। शून्य, एक, दो, तीन, डैश डैश का मतलब यह है कि आप जितना चाहें आगे जो है उसको बढ़ा सकते हैं। इसको जो है W से प्रदर्शित किया जाता है, W बराबर ए शून्य, एक, दो, तीन, आगे जितना चाहें आप लिख सकते हैं। तो ये हो गया आपका पूर्ण संख्या। इसमें जो है सबसे छोटी पूर्ण संख्या अगर हम बात करें, सबसे छोटी पूर्ण संख्या तो ये होता है शून्य। और यदि हम यहाँ पर सबसे बड़ी पूर्ण संख्या की बात करना चाहेंगे तो वो हम नहीं बता सकते, क्योंकि हम जितना बड़ा एक पूर्ण संख्या लिखते हैं उससे एक और बड़ा जो है पूर्ण संख्या प्राप्त किया जा सकता है। तो इसलिए हम बोल सकते हैं कि सबसे छोटी पूर्ण संख्या तो शून्य होती है, पर सबसे बड़ी पूर्ण संख्या हम नहीं बता सकते। यहाँ पर पूर्ण संख्या जो है कुछ नियमों का पालन करता है, जैसे कि मैं यहाँ पहले से लिख दिया हूं, संवरक नियम, क्रम विनिमय नियम, साहचर्य नियम और तत्समक अवयव। यहाँ पर संवरक नियम होता क्या है, मान लो आप दो पूर्ण संख्या ले लेते हैं, मान लेते हैं दो और तीन, और इन दोनों का अगर योग कर दिया जाए, दो धन तीन बराबर क्या आएगा, पांच। यहाँ पर दो जो है एक पूर्ण संख्या को प्रदर्शित करता है, तीन भी एक पूर्ण संख्या है और दोनों को जोड़ने पर एक पूर्ण संख्या ही प्राप्त हो रहा है। वैसे ही अगर और कोई पूर्ण संख्या लिख लें, एक धन छह बराबर सात, तो यहाँ पर भी एक और छह पूर्ण संख्या है और दोनों को जोड़ने पर प्राप्त होता है सात, ये भी एक पूर्ण संख्या है। तो इस प्रकार से हम बोल सकते हैं कि अगर दो पूर्ण संख्या लेते हैं और उनका योग किया जाता है, यानी कि जोड़ते हैं, तो हमेशा जो है एक पूर्ण संख्या प्राप्त होता है और इसी को बोला जाता है संवरक नियम। तो यहाँ पर जो है पूर्ण संख्याओं का योग जो है संवरक नियम का पालन करता है। यहाँ पर जैसे लिखा गया है यदि ए बी सी पूर्ण संख्या हो तो, तो यहाँ पर हम दो पूर्ण संख्या को अगर हम जोड़ेंगे, मान लो ए प्लस बी और मान लो आता है सी, तो यहाँ पर ए पूर्ण संख्या है, बी पूर्ण संख्या है, ये मान के चल रहे हैं कि ए प्लस बी बराबर सी आ रहा है करके, तो ए पूर्ण संख्या है, बी पूर्ण संख्या है, तो सी भी क्या हो जाएगा, पूर्ण संख्या होगा। तो ये आपका संवरक नियम है। जरूरी नहीं है यहाँ पर सी हो, कुछ भी आ सकता है। इसके बाद हम लोग चलते हैं, दूसरा है क्रम विनिमय नियम। क्रम विनिमय नियम का मतलब क्या है, अगर हम क्रम को बदल करके योग ज्ञात करना चाहें, जैसे अगर हम दो और तीन को जोड़ते हैं तो हमको कितना मिलता है, पांच मिलता है। ठीक वैसे ही अगर हम तीन और दो को जोड़ें, यानी कि क्रम को बदल दें, पहले दो लिया गया था बाद में तीन, अब उसको उल्टा कर दें, पहले तीन ले लें बाद में दो लें, तब भी इन दोनों का योग कितना आता है, पांच। इसका मतलब ये हुआ कि दो पूर्ण संख्याओं को का योग करते हैं तो जितना प्राप्त होता है, क्रम को बदल के योग करने पर भी उसके मान में कोई परिवर्तन नहीं होता। तो इसको हम बोलते हैं क्रम विनिमय नियम। तो यहाँ पर ये क्रम विनिमय नियम का भी पालन करता है। कहने का मतलब अगर ए धन बी लेते हैं तो जितना आएगा, बी धन ए लेने पर भी हमको उतना ही प्राप्त होता है। तो ये हो गया आपका क्रम विनिमय नियम का पालन। इसके बाद आता है साहचर्य नियम। ये साहचर्य नियम क्या होता है, जैसे यहाँ पर हमने दो संख्याओं को लेकर के देखा था, अगर इसी को हम तीन संख्या लेकर के देखते हैं, मान लो हम ले, ले लें एक तरफ दो धन तीन धन पाँच, फिर दूसरे साइड में लिखता हूँ दो धन तीन धन पाँच, तो ये दोनों तो बराबर होंगे ही क्योंकि सेम नंबर लिया गया है। लेकिन अगर इनको जोड़ने का क्रम इधर दो और तीन को पहले करें और इधर जो है बाद में वालों को ले लें तीन और पाँच को, इन दोनों को अगर हम पहले जोड़ें तो दो और तीन का योग हो जाएगा पाँच, और यहाँ पर फिर है पाँच, पाँच और पाँच कितना हो जाएगा दस। मान लो इधर का हम देखते हैं तो ये दोनों का योग पहले होगा, तीन और पाँच का योग आता है आठ, और इन दोनों को जोड़ने पर फिर से क्या मिलता है दस, तो इधर भी दस इधर भी दस। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम तीन संख्या लेकर के योग करते हैं, शुरुआत में जो दो संख्या दिया गया है उनका योग करते हैं, उसके बाद उसके साथ तीसरे का योग करते हैं, तो जितना आंसर हमको प्राप्त होता है, अगर हम अंतिम दो को पहले जोड़ दें फिर जो भी आएगा उसको पहले संख्या के साथ जोड़ते हैं, तभी हमको योग उतना ही प्राप्त होता है। तो पूर्ण संख्याओं में ये भी गुण पाया जाता है जिसको हम बोलते हैं साहचर्य नियम, यानी कि यह साहचर्य नियम का भी पालन करता है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम a plus B plus C बराबर लें तो यहाँ पर हमको a plus B प्लस सी, ये जो है प्राप्त होगा और ये कहलाता है आपका साहचर्य नियम। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि पूर्ण संख्या का योग जो है संवर्ग नियम का पालन करता है, क्रम विनिमय नियम का पालन करता है, साहचर्य नियम का भी पालन करता है। यहाँ पर अब आता है तत्समक अवयव। ये तत्समक अवयव होता क्या है, इसके बारे में थोड़ा सा हम चर्चा करेंगे। मान लेते हैं आप कोई भी एक संख्या ले लो, दो, इधर ले लेते हैं तीन, इधर ले लेते हैं सात, फिर ले लेते हैं नौ। ये हम चार अलग अलग संख्या प्राप्त कर लिए हैं। अब इन सभी में जो है हम शून्य का योग कर दें तो जो आंसर आएगा उसको हम देखते हैं। दो में शून्य जोड़ने पर दो आएगा, तीन में शून्य जोड़ने पर तीन आएगा, सात में शून्य जोड़ोगे सात आएगा, नौ में शून्य जोड़ोगे तो नौ ही आएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर हम शून्य में किसी भी संख्या को जोड़ देते हैं तो उस संख्या के मान में कोई परिवर्तन नहीं होता, जिसके कारण जो है ये शून्य को हम क्या बोलते हैं, योग तत्समक अवयव कहते हैं। तो यहाँ पर अगर a प्लस जीरो लें या जीरो प्लस ए लें, हमेशा हमको कितना प्राप्त होता है, a प्राप्त होता है। तो ये जो शून्य है इसको हम क्या बोलेंगे, ये कहलाएगा योग तत्समक अवयव। तो इस प्रकार से जो है पूर्ण संख्याओं के योग में ये चारों नियम हमने देख लिया। संवर्ग नियम का पालन करता है, क्रम विनिमय नियम का पालन करता है, साहचर्य नियम का पालन करता है और इसमें योग तत्समक अवयव शून्य प्राप्त होता है। इसके बाद हम चलते हैं अंतर यानी कि घटाना। तो क्या जिस प्रकार से योग जो है इन नियमों का पालन करता है, अंतर भी इन नियमों का पालन करेगा या नहीं? जैसे अगर हम दो पूर्ण संख्या हम ले लेते हैं, दो और तीन, अगर हम तीन में दो को घटा दें तो क्या प्राप्त हो जाता है, एक प्राप्त होता है। तो यहाँ पर तीन और दो दोनों पूर्ण पूर्ण संख्या है और इस पूर्ण संख्या में दूसरे पूर्ण संख्या घटाने पर आया एक और ये भी एक पूर्ण संख्या है। यहाँ पर तो देखने पर लगता है ये जो है घटाना भी संवर्ग नियम का पालन कर रहा है, लेकिन अगर मैं पहला वाला संख्या छोटा ले लूं, दो ऋण तीन कर दूं, तब यहाँ पर एक ना आकर के क्या मिलेगा, ऋण एक, और ये ऋण एक जो है आपका पूर्ण संख्या नहीं है, यानी कि हमेशा ये इस नियम का पालन नहीं करता। इसलिए हम बोलेंगे कि अंतर में यानी कि घटाना में जो है संवर्ग नियम का पालन नहीं होता।
इसके बाद हम देखते हैं क्रम विनिमय नियम। तो यहीं से आपको पता चल जाता है कि तीन ऋण दो बराबर आ रहा है एक और दो ऋण तीन बराबर आ रहा है ऋण एक, यानी कि ये राइट साइड जो आंसर आ रहा है दोनों बराबर नहीं है, यानी कि तीन ऋण दो और दो ऋण तीन इन दोनों का मान जो है बराबर नहीं है, यानी कि ये क्रम विनिमय नियम का पालन नहीं करते, यानी कि a minus B not equal हो जाएगा b माइनस ए। तो ये जो है क्रम विनिमय नियम का पालन नहीं करता। अब क्रम विनिमय नियम का पालन नहीं कर रहा है तो यहाँ पर ये दोनों का तो हम अंतर लेकर कर रहे हैं, तो निश्चित रूप से यह साहचर्य नियम का भी पालन नहीं करेंगे। तो ये a माइनस बी कोष्टक बंद करके माइनस सी नॉट इक्वल हो जाएगा a माइनस कोष्टक में b माइनस सी। तो इस प्रकार से ये न तो अंतर, अंतर जो है न तो संवर्ग नियम का पालन करता है, न ही क्रम विनिमय नियम का पालन करता है और न ही साहचर्य नियम का पालन करता है। अब यहाँ पर देखते हैं जिस प्रकार से इसमें जो है अगर हम किसी संख्या में शून्य को जोड़ें या किसी शून्य में या शून्य में किसी संख्या को जोड़ें, हमेशा वही संख्या प्राप्त होता था, लेकिन यहाँ पर यह रूल भी नियम लागू नहीं होगा, तो अंतर में हम कोई तत्समक अवयव प्राप्त नहीं कर पाते हैं। इसके बाद हम लोग चलते हैं गुणा में। क्या गुणा में जो है इनका पालन होता है या नहीं होता? तो आपको पहले ही मैं बता देता हूं कि अगर दो पूर्ण संख्या लेते हैं और उनका गुणा किया जाता है तो हमेशा एक पूर्ण संख्या प्राप्त होता है, यानी कि ये जो है आपका संवर्ग नियम का पालन करता है। ठीक इसी प्रकार ये जो है आपका क्रम विनिमय नियम का भी पालन करता है। एग्जाम्पल लेना चाहे ले सकते हैं आप, मान लो पाँच गुणित तीन बराबर लिखते हैं तो आएगा पंद्रह, या इसको तीन गुणित पाँच कर देते हैं तब भी हमको कितना प्राप्त होता है, पंद्रह प्राप्त होता है, यानी कि ये जो है क्रम विनिमय नियम का पालन करते हैं। इसी प्रकार अगर हम साहचर्य नियम की बात करें, दो गुणित तीन गुणित पाँच, इसका मान आप ज्ञात करके देख लो, दो तिया छः गुणित पाँच और छः पंचे कितना हो जाएगा तीस। इसी प्रकार अगर हम दो गुणित तीन गुणित पाँच कर दें तो ये आपका दो गुणित तीन पंचे पंद्रह और पंद्रह गुणित दो यानी कि तीस। तो यहाँ पर देखते हैं ये जो है साहचर्य नियम का भी पालन करता है, यानी कि ए गुणित बी गुणित सी बराबर ए गुणित बी गुणित सी होगा। ठीक, इसके बाद देखते हैं तत्समक अवयव। तो तत्समक अवयव के लिए यहाँ पर क्या मिलेगा, मान लो हम कोई भी एक पूर्ण संख्या लेते हैं और उसके साथ एक का गुणा करते हैं, जैसे दो गुणित एक तो दो आएगा, पाँच गुणित एक तो पाँच आएगा, नौ गुणित एक तो नौ आएगा। तो यहाँ पर एक जो प्राप्त हो रहा है ये हमारा गुणन तत्समक अवयव कहलाता है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं ए गुणित एक बराबर एक गुणित ए बराबर ए, ठीक। इसलिए एक जो है क्या कहलाएगा, गुणन तत्समक अवयव कहलाता है। जिस प्रकार से अंतर जो है इनमें से किसी नियम का पालन नहीं करता है, ठीक भाग भी वैसे इनमें से किसी भी नियम का पालन नहीं करता। तो इस प्रकार से पूर्ण संख्याओं के गुण के लिए ये एक कंप्लीट चार्ट जो है यहाँ पर आपको उपलब्ध है। इसको आप देख करके जो है पूर्ण संख्याओं के गुण क्या-क्या हैं आसानी से जो है आप उसको जान सकते हैं। इसी में जो है अब हम थोड़ा सा भिन्न के बारे में देखते हैं कि भिन्न होता क्या है, उसको भी मैं थोड़ा शॉर्टकट में बताऊंगा। जैसे कोई भी भिन्न बोलने से हम ऐसा लिखते हैं दो बटे तीन, पढ़ेंगे क्या उसको, दो बटे तीन। यहाँ पर बीच में जो चिन्ह लगा हुआ है ये लाइनिंग, इसी को हम बटे पढ़ते हैं और इस बटे के ऊपर में जो भी संख्या रहता है वो कहलाता है अंश और नीचे में जो रहता है वो कहलाता है हर। यानी कि कोई भी भिन्न लिखा जाता है तो उसमें दो पार्ट होंगे, अंश और हर। ये भिन्न जो है हमें दो प्रकार के मिलते हैं। पहला तो होता है आपका उचित भिन्न। उचित भिन्न किसे कहेंगे? ऐसा कोई भी भिन्न जिसका अंश जो है हर के तुलना में छोटा हो। जैसे यहां पर लिखा गया एक बटे तीन, एक बटे दो, दो बटे तीन, एक बटे चार, पांच बटे सात, ये सब जो है उचित भिन्न कहलाते हैं, क्योंकि इन सभी का हर जो है बड़ा है और अंश जो है छोटा है। इसका जो है सीधा सीधा अगर हम शाब्दिक अर्थ की बात करें तो कहीं पर अगर एक बटे तीन लिखा है, इसका मतलब होता है तीन भाग में से एक भाग। ये आपका जो है भिन्न के बारे में समझने का तरीका है। एक बटे तीन मतलब तीन भाग में से एक भाग, एक बटे दो का मतलब है दो भाग में से एक भाग यानी कि आधा, दो बटे तीन का मतलब है तीन भाग में से दो भाग। तो ये है आपका उचित भिन्न। दूसरा होता है अनुचित भिन्न या विषम भिन्न, दोनों नाम से जानते हैं इसको, अनुचित भिन्न या फिर बोल देंगे विषम भिन्न। अब इसमें क्या होता है कि इसमें अंश जो है बड़ा हो जाएगा और हर छोटा हो जाता है। जैसे यहां पर लिख दिया गया तीन बटे दो।
पाँच बटे तीन, चार बटे तीन, ये सब जो है विषम भिन्न कहलाते हैं। अब यहाँ पर आपको जैसे बताया गया कि एक बटे तीन का मतलब होता है तीन भाग में से एक भाग, तो उसी के हिसाब से अगर हम तीन बटे दो को अगर हम बोलें तो दो भाग में से तीन भाग कहलाएगा अगर बोलें तो, जो कि हमको बोलने में गलत लगता है कि दो भाग करेंगे और हमको तीन भाग कैसे मिलेगा। तो इसको जो है जब चित्र में हम समझाएंगे तब आपको जो है क्लियर समझ में आएगा। वास्तव में ये जो है आपका मिश्रित भिन्न के रूप में आता है, उसको आगे हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर जो है हम देख लेते हैं कि उचित भिन्न को किस प्रकार से हम संख्या, उचित भिन्न को किस प्रकार से हम चित्र में प्रदर्शित कर सकते हैं या संख्या रेखा में दर्शा सकते हैं। तो जैसे यहाँ पर तीन भाग में से एक भाग बोला गया है, तो अगर हम कोई भी एक आकृति बना लें, चाहे वो वृत्ताकार बना लें या फिर एक आयताकार बना लें, कोई भी आकृति आप बना सकते हो। तो यहाँ यहाँ पर जैसे मैं दो आकृति बना लिया हूँ, एक जो है वृत्ताकार है, इसको हम तीन बराबर बराबर भाग में बांट देते हैं, ये हो गया आपका तीन बराबर भाग। या फिर ये आयताकार जो भाग दिया गया है इसको तीन बराबर भाग में बांट लीजिए और एक भाग को छायांकित कर दीजिए। तो यहाँ पर देखते हैं कि ये छायांकित वाला जो भाग है वो कहलाएगा, तीन भाग में से एक भाग को छायांकित किया गया है तो ये एक बटे तीन कहलाएगा। और खाली वाला भाग अगर हम लेंगे तो तीन भाग में से दो भाग खाली है तो ये कहलाएगा दो बटे तीन। ठीक इसी प्रकार यहाँ पर भी हम देखते हैं कि ये जो है तीन भाग में एक भाग छायांकित है और दो भाग खाली है, तो यहाँ पर भी छायांकित भाग एक बटे तीन को दर्शाएगा और खाली भाग जो है दो बटे तीन को प्रदर्शित करता है। तो ठीक इसी प्रकार से जो है बाकी के लिए भी हम आसानी से जो है चित्रात्मक प्रदर्शन कर सकते हैं। अब रही बात इसको संख्या रेखा में दर्शाने की, संख्या रेखा में दर्शाने के लिए हम क्या करेंगे कि मान लो हम एक संख्या रेखा ले लिए, यहाँ जीरो, यहाँ पर लिख दिए एक, इधर लिख दिए दो, ये तीन, आगे जो है क्रम से बढ़ता रहेगा। अगर हमको एक बटे तीन को जो है प्रदर्शित करना है तो हम क्या करेंगे, जीरो और एक के बीच को हम तीन बराबर बराबर भागों में बांट देंगे। तो यह है जीरो और यह है एक, इसके बीच को हम तीन भाग में बांट देते हैं, एक, दो और तीन। ठीक, अब एक तीन भाग में बांट दिए और एक भाग हमको दर्शाना है तो ये वाला जो आपका होगा ये कहलाएगा एक बटे तीन। ठीक वैसे ही अगर दो बटे तीन को आप दर्शाना चाहेंगे तो दो बटे तीन के लिए आप क्या करेंगे, जीरो और एक के बीच को हम तीन भाग में बांट देंगे और उसके बाद जो है।
दो नंबर को हम दर्शा देंगे। तो ये आपका एक और ये हो गया दो, तो ये कहलाएगा आपका दो बटे तीन। तो ये जो है अगर उचित भिन्न दिया गया है तो उसको आसानी से जो है आप चित्र के रूप में प्रदर्शित कर सकते हैं या फिर किसी संख्या रेखा में आसानी से दर्शा सकते हैं। अब इसके बाद देखते हैं अनुचित भिन्न। ये अनुचित भिन्न जो दिया है उसको हम कैसे करके जो है चित्र के रूप में प्रदर्शित करेंगे। तो <clears throat> चित्र के रूप में भी प्रदर्शित करेंगे और संख्या रेखा में भी इसको दर्शाएंगे। जैसे यहाँ पर दिया गया है तीन बटे दो, तीन बटे दो को अगर हम संख्या रेखा में दर्शाने की बात करें, मान लो ये जीरो है, ये एक हो गया, दो, तीन, चार। अब यहाँ पर जो है हर में जितना रहता है उतने उतने भाग में हम बांटते जाते हैं। तो यहाँ पर जीरो और एक के बीच को दो भाग में कर दिए, एक और दो के बीच को एक भा-, दो भाग कर दिए, इसको भी दो भाग किए और इसको भी दो भाग कर दिए, सबको हम दो दो भाग में बांट दिए। अब हमको जीरो के बाद जो है तीन तक जाना है, तो जीरो के बाद बोलने से ये हो गया एक, ये हो गया दो, ये हो गया तीन। तो ये वाला जो पोर्शन है यही कहलाएगा आपका क्या, तीन बटे दो। अगर हम पाँच बटे तीन को दर्शाना चाहते तो उस कंडीशन में हमको क्या करना होता, जीरो और एक के बीच को तीन भाग में बांटते, एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, ये जो है क्रम से आपका जाते जाएगा। और पांच जो है गिन के आपको लिखना है जीरो के बाद, जीरो के बाद जैसे एक दो तीन चार पाँच, ये हो गया आपका पाँच बटे तीन। तो इस प्रकार से जो है अनुचित भिन्न का चित्रात्मक, अ, संख्या रेखा में निरूपण हो गया। अब यदि हम इसको चित्र में दर्शाना चाहें तो कैसे दर्शाएंगे, तीन बटे दो मतलब दो भाग में बांटो और तीन भाग को प्रदर्शित करो। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर एक आयताकार ले लिए और इसको जो है दो भाग में बांट दिए। ये नीचे में दो दिया गया था इसलिए हम दो भाग में बांटे, लेकिन ये एक जो है पर्याप्त नहीं है, और एक ठो बनाओ, इसको भी दो भाग में बांट दो। और कितना भाग लेना है, तीन भाग। तो ये एक भाग, ये दो भाग और ये तीन भाग, मतलब ये वाला पूरा का पूरा और ये वाला जो है आधा। तो इतने को मिला करके जो है हमारा क्या बनेगा, तीन बटे दो, मतलब एक पूरा का पूरा और दूसरे का जो है आधा। तो ये पूरा का पूरा, दो में से पूरा दो लिए, दो बटे दो, ये दो में से एक लिए, एक बटे दो, मतलब ये दो बटे दो और एक बटे दो दोनों को जोड़ दें तब हमको क्या मिल जाता है, तीन बटे दो जो है प्राप्त हो जाता है। अब बोलोगे दो बटे दो का मतलब तो एक होता है, बिल्कुल सही है। तो इसको हम लोग भाग दे करके मिश्र भिन्न में बदल देंगे तो आपका एक धन एक बटे दो भी आपको मिलेगा। कैसे, तीन बटे दो दिया है तो हम तीन को जो है दो से भाग दे देते हैं, दो एकम दो, बच गया कितना, एक। ये जो एक प्राप्त हुआ है ये पूर्ण रूप में है और इसको हम लिखेंगे एक बटे दो। तो ये देखिए तीन बटे दो किस रूप में आ गया, एक सही एक बटे दो के रूप में आ गया, यानी कि एक धन एक बटे दो के रूप में। कहने का मतलब ये है कि ये तीन बटे दो में जो है एक पूर्ण भाग मिल रहा है और एक जो है आधा मिल रहा है। तो यहाँ पर अब समझ में आ गया होगा कि दो भाग करके हम तीन भाग कैसे लेते हैं। दो भाग कर लिए, ये पर्याप्त नहीं था, हमने पूरा का पूरा ले लिया, फिर से एक ठो बनाए, फिर दो भाग किए और इसमें से एक भाग ले लिया, टोटल हमको तीन भाग मिल गया। तो ये कहलाता है आपका तीन बटे दो। उम्मीद है आपको अनुचित भिन्न का भी ये आपका संख्या रेखा में निरूपण और चित्रात्मक प्रदर्शन भी समझ में आ चुका होगा। तो आज के वीडियो में जो है इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।